हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं आज second lecture plant growth development chapter का। ये plant physiology का लास्ट चैप्टर है और ऑलरेडी हमने बेटा respiration in plant, transport in plant, photosynthesis को कंप्लीट कर लिया है। आपने उनके लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आपको जो भी टॉपिक में प्रॉब्लम है प्रॉपरली उन्हें देख सकते हैं। मैंने प्रॉपरली जो सीक्वेंस फॉलो किया है वो ncert का है, तो आप टॉपिक का नाम ऐड करेंगे तो आपको ईजिली वो टॉपिक सर्च में आ जाएगा, आपको मिल जाएगा। क्लियर। उसके बाद बेटा इस लेक्चर में मैंने ऑलरेडी फर्स्ट लेक्चर जो था उसमें मैंने आपको ग्रोथ के बारे में, डेवलपमेंट के बारे में बता दिया है। अब ये जो लेक्चर है ये रहने वाला है plant hormones पे। यहाँ पर हम सारे plant harmone के बारे में डिस्कशन करेंगे और उसकी डिटेल जानेंगे। और बेसिकली मैंने लास्ट क्लास में आपसे ये पूछा था कि वो डिस्कवरी जो एक्सीडेंटल होती है, बाय मिस्टेक होती है, उसे हम क्या कहते हैं, सेरेंडिपिटी। पर मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा बेटा, वो लोग कोई ना कोई एफर्ट कर रहे थे, ऐसा नहीं था कि वो खाना खा रहे थे और डिस्कवरी हो गई। एक्चुअल में वो कोई और एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, उसके बाद वो चीज़ डिस्कवर हो गई। इसका मतलब ये हुआ कि एफर्ट करना पड़ेगा तभी कुछ होगा, ऐसा नहीं है कि अपने आप ही कुछ हो रहा है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस बात को लेकर आगे और टॉपिक पे जाते हैं। और सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं plant hormones को, और उसको एक बार जरा ग्रोथ से जोड़ना चाह रहे हैं। तो लास्ट जब हमने फिनिश किया था तो हमने बात की थी फैक्टर्स की। ठीक है, उस टॉपिक को एक बार थोड़ा सा और लेते हैं। और ncert ने जहां plant harmone स्टार्ट किए हैं उसके टॉप पर कुछ लाइनें हैं, उनको लेते हुए plant harmone से हम लोग जुड़ जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले हमने कहा फैक्टर्स अफेक्टिंग प्लांट डेवलपमेंट। जब हम इसकी बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं, हम ये देखते हैं कि जो फैक्टर्स हैं, हिंदी में कारक कहते हैं ना हम लोग, जो फैक्टर्स हैं वो दो तरह के हैं। एक है बाहरी फैक्टर, एक्सटर्नल फैक्टर, और एक है इंटरनल फैक्टर। ये चीज समझ आ रहा है? जैसे आप भी पढ़ते हो तो दो तरह के फैक्टर होते हैं, एक होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स। एक्सटर्नल फैक्टर्स मतलब आपकी रिक्वायरमेंट, आपको बुक चाहिए, पेन चाहिए, नेट चाहिए, ये सारी चीज चाहिए। और कुछ होते हैं इंटरनल फैक्टर। इंटरनल फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे आपकी माइंड की स्टेबिलिटी, आपका थिंकिंग प्रोसेस, आपका आईक्यू, और उससे ज़्यादा आपकी कंसंट्रेशन। आईक्यू लोग कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट, मैं कहता हूँ उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो आपका कंसंट्रेशन, जो आप कितना डेस्परेट हो चीज़ों को पढ़ने को लेके और आप डेली कितना पढ़ रहे हो, ये इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे ही प्लांट के केस में हम लोग जब फैक्टर्स की बात करते हैं तो हम दो तरह के फैक्टर्स की बात करते हैं बेटा। हम बात करते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स की। ठीक है, सबसे पहले एक्सटर्नल फैक्टर्स, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस करे हैं फोटोसिंथेसिस इन फ्लावरिंग प्लांट में भी। तो external factor can be light, plant की बात कर रहे हैं तो light, it can be temperature, it can be oxygen, it can be water. ये कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं। जब हम बात करते हैं प्लांट में इंटरनल फैक्टर्स कौन से हैं, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो इंटरनल फैक्टर्स हैं, तो हम यहाँ पर दो चीजें देखते हैं बेटा इंटरनल फैक्टर्स में। पहला हम ये देखते हैं बच्चे यहाँ पे कि आ, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो प्लांट में आ, रियल में ग्रोथ को मतलब कंट्रोल करती हैं या किसी लाइफ को कंट्रोल करती है। तो हम ये बना लेते हैं सेल्स, ऐसे इस तरीके से हम सेल्स बनाते हैं। ये न्यूक्लियस है, इस तरीके से हमने सेल बनाया है, ये न्यूक्लियस है हमारे पास। तो हम यहाँ पर ये कहते हैं बेटा, हम यहाँ पर ये कहते हैं कि इंटरनल फैक्टर्स जो रहेंगे वो दो टाइप के हम लोग बात करेंगे। पहला फैक्टर वो, ध्यान से समझे, पहला फैक्टर वो जो न्यूक्लियस के अंदर है ना। न्यूक्लियस के अंदर कौन सा फैक्टर है जिसे हम जीन्स कह रहे हैं, जिसे हम क्या कह रहे हैं, जीन्स। क्योंकि हमारा जो डीएनए है वो भी ग्रोथ को कंट्रोल करता है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप ग्रास के प्लांट को सारे एक्सटर्नल फैक्टर अच्छे दो और वो ग्रो करके एक बहुत बड़ा ट्री बन जाएगा, ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि जीन्स के थ्रू ऑलरेडी डिसाइडेड है वो कितना बड़ा हो सकता है लगभग। तो हम कहते हैं दो फैक्टर है, एक फैक्टर हमारे पास क्या है बेटा, जीन्स है। तो जीन्स एक फैक्टर हो गया, दैट इज नोन एज, ध्यान से सुने, दैट इज नोन एज, इसको मैं इंट्रिंसिक भी कह सकता हूं इंटरनल को, तो इसको ncert ने लिखा है इंट्रासेलुलर। इंट्रासेलुलर मतलब सेल के अंदर, intracellular intrinsic factor, intracellular intrinsic factor, इसकी बात करी है, ठीक है। दूसरा हम लोग यहां पर ये कह रहे हैं बेटा, दूसरा हम लोग यहां पर ये कह रहे हैं कि ऐसा भी हो सकता है कि कुछ फैक्टर्स यहां हो, यहां हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, प्लांट हार्मोन्स। उन्हें हम क्या बोल रहे हैं बेटा, प्लांट हार्मोन्स। तो प्लांट हार्मोन्स क्या है, ध्यान से सुनेंगे, प्लांट हार्मोन्स क्या है, इट इज इंटरसेलुलर, सेल्स के बीच में इंट्रिंसिक फैक्टर, सेल्स के बीच में इंट्रिंसिक फैक्टर जो है वो हमारे पास plant harmone है। मतलब हम ये कह रहे हैं कि plant harmone सेल्स के बीच में काम करते हैं, इसलिए हम वर्ड यूज कर रहे हैं इंटरसेलुलर इंट्रिंसिक फैक्टर। तो ये टॉपिक जाके अब plant harmone से जुड़ गया। ये कह रहे हैं हम लोग कि plant harmone जो है वो सेल के बीच में केमिकल्स हैं जो काम करेंगे, इसलिए वो इंटरसेलुलर है। इंट्रा क्या होता है, inside cell, intra within cell, intercellular मतलब सेल्स के बीच में इंट्रिंसिक फैक्टर है। तो यहां पर हम अब टॉपिक क्या पढ़ेंगे, plant harmone, क्योंकि plant harmone क्या है, इंटरसेलुलर इंट्रिंसिक फैक्टर, आप देख सकते हैं इंटरसेलुलर इंट्रिंसिक फैक्टर। तो अब हमारा जो टॉपिक है वो यहां आ गया है, ठीक है, यहां से हम plant harmone पे जाकर जुड़ गए, क्लियर। तो इस चीज को हम देख सकते हैं बेटा, ये चीज देख सकते हैं, आपको ये लाइनें ncert की एक्सप्लेन करेंगी, है ना। इंट्रासेलुलर जो है वो जेनेटिक है और इंटरसेलुलर जो है वो केमिकल्स है, जैसे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स जिन्हें हम हार्मोन्स कह रहे हैं, क्लियर। तो ये चीज हमें पढ़नी थी और अब हम इसको लेकर जा रहे हैं प्लांट हार्मोन्स, ठीक है। प्लांट हार्मोन्स उन्हें हम नाम देते हैं प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, ठीक है, और उन्हें हम नाम देते हैं फाइटो हार्मोन। और क्या नाम देते हैं बेटा? फाइटो हार्मोन्स नाम देते हैं, है ना, प्लांट हार्मोन्स नाम देते हैं। तो they are known as plant growth regulators, plant growth regulators. अब ध्यान से समझिए बेटा, ये वो केमिकल्स हैं जो ग्रोथ एक्टिविटी कंट्रोल करते हैं। केमिकल्स विच कंट्रोल, क्या कंट्रोल करते हैं सोचो ध्यान से, ये कंट्रोल करते हैं जैसे कि मान लो प्लांट में ग्रोथ हो रही है कि नहीं, जैसे हम कह सकते हैं सेल डिवीजन से ग्रोथ होती है, ठीक है, वो क्या कर सकता है बेटा। उसके अलावा नॉर्मल ग्रोथ की बात कर सकते हैं हम, इसके अलावा फ्लावरिंग आना, फ्लावर आएगा कि नहीं आएगा, ये चीज समझ आ रहा है, फ्रूट डेवलपमेंट, ये चीज समझ रहे हैं बेटा। और, अ, प्लांट में हमारे पास, और हम सब बात कर सकते हैं सीड डेवलपमेंट। तो ये सारे प्रोसेस जो हैं प्लांट की ग्रोथ से रिलेटेड हैं समहाउ, है ना। तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स जो हैं वो इन प्रोसेस को कंट्रोल करते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं बेटा, हम ये देखते हैं कि जो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हैं वो दो टाइप के हैं। एक्चुअल में क्या होता है, प्लांट जो होता है कई बार कई तरह के स्ट्रेस में होता है, उस स्ट्रेस में उसकी ग्रोथ को डिक्रीज करना इंपॉर्टेंट होता है। मेरी बात सुनना ध्यान से, मैं क्या बोल रहा हूँ बेटा, मैं कह रहा हूं कि प्लांट कई बार कई तरह के स्ट्रेस में होता है, उस स्ट्रेस में उसकी ग्रोथ को कम करना बहुत जरूरी होता है। तो हम ये समझते हैं कि कुछ ऐसे प्लांट हार्मोन्स हैं जो स्पेसिफिक कंडीशन में प्लांट की ग्रोथ को डिक्रीज करते हैं, वो प्लांट के बेनिफिट के लिए काम कर रहे हैं। मींस हमने ये कहा कुछ स्पेशल कंडीशन में प्लांट की ग्रोथ को डिक्रीज करना पड़ेगा, उन्हें हम कहते हैं प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर। तो हमारे पास प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दो टाइप के हैं बेटा, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दो टाइप के हैं, हम लोग कह सकते हैं ये दो टाइप के होंगे, जिन्हें हम पीजीआर कह रहे हैं। ये दो टाइप के हैं, एक है प्लांट ग्रोथ प्रमोटर, मतलब इनकी मैक्सिमम एक्टिविटी ग्रोथ प्रमोट करने की है। तो प्लांट ग्रोथ प्रमोटर्स वो हैं जो ग्रोथ को क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं, मतलब इनकी मोस्ट ऑफ द एक्टिविटी या सारे काम ऐसे हैं जो ग्रोथ को प्रमोट करने, मतलब इस तरीके के काम दिख रहे हैं, ठीक है, तो उन्हें हम कह रहे हैं प्लांट ग्रोथ प्रमोटर। तो what are plant growth promoter? All activities, सारे काम, ऑल एक्टिविटीज जो है हमारे पास टू प्रमोट ग्रोथ, वो ग्रोथ को प्रमोट करने वाली है, है ना, प्लांट के लिए बेनिफिशियल है। ऑल दो प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर की एक्टिविटी भी प्लांट के लिए बेनिफिशियल है, क्योंकि मुश्किल टाइम में, डिफिकल्ट टाइम में वो आपकी मदद कर रहा है, प्लांट की हेल्प कर रहा है, तो ये चीज कह रहे हैं। अब इसमें मेरे पास बेटा तीन हार्मोन हम पढ़ेंगे, यहां पर हम पढ़ेंगे ऑक्सिन, हम पढ़ेंगे सेकंड इज साइटोकाइनिन और थर्ड हम पढ़ने वाले हैं बेटा, हम पढ़ने वाले हैं gibberellic acid, that is GA, known as short as gibberellic acid is known as GA. इनकी बात करेंगे। उसके बाद हम लोग बात कर रहे हैं बेटा PGI. Now PGI is plant growth inhibitor, plant growth inhibitor. Now this plant growth inhibitor कौन है? ये एक बहुत प्रॉपर फेमस हार्मोन है जिसे हम प्लांट का स्ट्रेस हार्मोन कहते हैं, दैट इज एब्सिसिक एसिड। अब एब्सिसिक एसिड एक तरीके से क्या करता है, मान लो हम कहते हैं एब्सिसिक एसिड क्या करता है, स्टोमेटा बंद कर देता है। अब वो स्टोमेटा क्लोज कब करता है, जब पानी का स्ट्रेस है। तो ये क्या करता है बेटा, हेल्प करते हैं स्ट्रेस कंडीशन में। हेल्प इन कब, स्ट्रेस कंडीशन में। तो स्ट्रेस कंडीशन में ये एक तरीके से हेल्प कर रहे हैं। तो ये हो गया। अब हमारे पास बेटा एक हार्मोन से मैंने क्या बोला, PGI, plant growth inhibitor, and this is known as PGP, plant growth promoter. तो हमारे पास क्या हो गया है, दो हार्मोन हो गए, एक पीजीपी हो गया, एक पीजीआई हो गया। समझ रहे हैं आप, पीजीपी और पीजीआई दो हार्मोन हो गए हमारे पास, ठीक है, दो ग्रुप हो गए। अब हमारे पास एक हार्मोन और है जिसका नाम है इथिलीन। इथिलीन एक गैसियस हार्मोन है, वो दोनों है बेटा, बोथ पीजीपी है एंड पीजीआई है, बट मोर पीजीआई है। ncert क्लियरली मेंशन करती है ज्यादा पीजीआई है। अब हम क्या करेंगे, जैसे ऑक्सिन है, अब सारे हार्मोन्स को डिटेल में पढ़ेंगे और इनके केमिकल नाम भी देखेंगे, है ना। हम कैसे मूव करेंगे, अब एक एक हार्मोन को डिटेल में पढ़ेंगे। पहले हमने उसे क्लासीफाई कर दिया, किस तरीके से क्लासीफाई किया, पीजीपी और पीजीआई में। काम ग्रोथ प्रमोट करने के मैक्सिमम सारे इनके हैं और इनहिबिट करने के इनके हैं, पर ग्रोथ इनहिबिशन का मतलब प्लांट को नुकसान पहुंचाना नहीं है, प्लांट का फायदा करना है। कैसे फायदा करना है, डिफिकल्ट कंडीशन में ग्रोथ डिक्रीज करके, क्योंकि वो कंडीशन सही नहीं है ग्रोथ के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हार्मोन जिसे हम कहते हैं ऑक्सिन। हमने कहा था सारे हार्मोन्स की डिस्कवरी के बारे में जानेंगे। नाउ ऑक्सिन जो है हमारे पास बेटा, ऑक्सिन जो है, ध्यान सुनेंगे, ऑक्सिन जो है उसके बारे में जानेंगे और उसके केमिकल नेम को भी जानेंगे। पर ऑक्सिन का मतलब होता है टू ग्रो। कोई भी ऐसी चीज जो ग्रोथ प्रमोट कर रही है, बेसिकली उसे हम क्या बोलते हैं, ऑक्सिन वर्ड यूज करते हैं ना, ऑक्सिन वर्ड यूज करते हैं उसके लिए। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ऑक्सिन की डिस्कवरी को लेकर। ध्यान से सुनेंगे बेटा, इसकी एक्सीडेंटल डिस्कवरी कैसे है। हमारे पास दो साइंटिस्ट, फादर और son, Charles Darwin and Francis Darwin.
ध्यान से सुने बेटा, फ्रांसिस डार्विन। आप एक चीज ये भी समझें, मेरी बात समझे ध्यान से, चार्ल्स डार्विन ने एक बुक पब्लिश करी थी ओरिजिन ऑफ स्पीशीज एवोल्यूशन में, वो बुक पब्लिश करी थी 1859 में। तो 1880s में ये लोग काम कर रहे थे एक टॉपिक पे, फादर और सन। वो टॉपिक था हमारे पास, डार्विन बेटा इंग्लैंड के साइंटिस्ट थे, ये लोग काम कर रहे थे टॉपिक पे, उसका नाम था phototropism. What is phototropism? Bending of plant in presence of light. तो ये लोग काम कर रहे थे फोटोट्रोपिज्म में, उसमें इन्होंने ऑक्सिन को डिस्कवर कर लिया। समझ आ रहा है? तो ये लोग किस पे काम कर रहे थे बेटा? वर्किंग ऑन, हम कह रहे हैं ना किसी टॉपिक पे काम करना चाहिए, वर्किंग ऑन फोटोट्रोपिज्म, है ना, फोटोट्रोपिज्म। क्लियर? हाँ, ऐसा हम लोग सुनते भी हैं कि कुछ बच्चे मेडिकल भी होता है उनके पास, इंजीनियरिंग भी होता है, वो क्या करते हैं, आ, मतलब दोनों एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं। लोग कहते हैं यार कितना स्पेशल करा, पर वो पढ़ तो रहे थे ना, ऐसा थोड़ी पढ़ ही नहीं रहे थे। वही मैं कह रहा हूँ, ये लोग काम तो कर रहे थे ना, एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, बाई मिस्टेक डिस्कवर किया, तो ऐसा नहीं बोलेंगे हम इसको बाई मिस्टेक, हम ये बोलेंगे एडिशनल डिस्कवरी। मेरे लिए, मेरे को ये ज्यादा अच्छा लगता है, we should use word additional discovery. अब देखो ये लोग किस पे काम कर रहे थे, फोटोट्रॉपिज्म पे। इन्होंने क्या किया, ध्यान से सुनना बेटा, हम एक वर्ड यूज करते हैं जिसे हम कहते हैं कोलियोप्टाइल। कोलियोप्टाइल का मतलब समझो, कोलियोप्टाइल क्या होता है हमारे पास, मोनोकोट में, मोनोकोट प्लांट में, ग्रास की फैमिली में हमारे पास क्या होता है, मोनोकोट में हमारे पास ऐसे हम शूट टिप बनाते हैं, इस चीज को समझना ध्यान से, इस तरीके से शूट टिप बनाते हैं और उसको सराउंड करते हैं ऐसे लीफ लाइक स्ट्रक्चर से, मतलब ऐसा लीफ लाइक स्ट्रक्चर उसको सराउंड करता है, उसे कोलियोप्टाइल कहते हैं। तो कोलियोप्टाइल का मीनिंग है शूट है, shoot tip surrounded by leaf, surrounded by undifferentiated leaf. S इसको हम क्या बोल देते हैं, कोलियोप्टाइल बोल देते हैं। मतलब एक तरीके से अगर मैं आपसे कहूं सिंपल भाषा में कि कोलियोप्टाइल है क्या, मैं कहूंगा एक टिप है। तो सबसे पहले कोलियोप्टाइल का मीनिंग समझ लो, अनडिफरेंशिएटेड लीफ, तभी आपको समझ आएगा। तो ये लोग किस पे काम कर रहे थे, they were working on canary grass. एक प्लांट था जिसका नाम था कैनरी ग्रास। ये लोग कैनरी ग्रास पे काम कर रहे थे। क्या काम कर रहे थे, ध्यान से देखना बेटा। इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, कैनरी ग्रास की ऐसे टिप ली, ये टिप समझो, ये वाली टिप बना रहा हूं कोलियोप्टाइल की, है ना, हम लोग लिख रहे हैं कोलियोप्टाइल या टिप लिख लेते हैं यहाँ पे, है ना। तो इन्होंने क्या की, इसकी टिप ली, इस टिप पर मान लो हम लोग सनलाइट दिखा रहे हैं, ऐसे सनलाइट दिखा रहे हैं, तो उन्होंने देखा ये बेंडिंग हो गई, मतलब टिप की जो है हमारे पास इस तरीके से सनलाइट में ऐसे बेंडिंग हो गई, इस तरीके से, है ना, सनलाइट में बेंडिंग हो गई। ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है ये, हम डिस्कवरी की बात कर रहे हैं, ध्यान से देखो बेटा। उन्होंने क्या बताया, उन्होंने बताया कि जैसे मान लो चार्ल्स डार्विन और फ्रांसिस डार्विन ऑक्सिन की डिस्कवरी कर रहे हैं, उन्होंने देखा कि मेरे पास ये टिप है, जब मैंने उसको सनलाइट दिया तो ये बेंडिंग हो गई। क्या होगी हमारे पास, बेंडिंग, ये हमारे पास बेंडिंग हो गई, है ना।
बेंडिंग हो गई। क्लियर? अब सुनना ध्यान से। अब क्या किया उन्होंने, टिप रिमूव कर दिया। मान लो हमने टिप कट कर दी, ऐसे टिप रिमूव कर दी, टिप रिमूव करी और फिर सनलाइट दिया। टिप रिमूव करने को कहते हैं बेटा डीकैपिटेशन, है ना। तो हमारे पास फिर बेंडिंग नहीं हुई। फिर हमारे पास क्या हुआ, ये चीज की बेंडिंग नहीं हुई। हम लिख रहे हैं यहाँ पर नो बेंडिंग, है ना, कोई बेंडिंग नहीं हुई। समझ लो ध्यान से, हमने यहाँ पर लिख दिया नो बेंडिंग। तो अब यहाँ पर क्या था, आप समझो कि टिप थी, बेंडिंग हो गई, टिप रिमूव कर दी, जिसे हम कहते हैं डीकैपिटेशन। टिप रिमूव करने को कहते हैं डीकैपिटेशन। तो टिप रिमूव कर दी तो बेंडिंग नहीं हुई। क्लियर, यहां तक समझ आ रहा है? अब देखो उन्होंने क्या किया, ये इंपॉर्टेंट है। अब उन्होंने क्या किया बेटा, ध्यान से सुनना, उन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया हम डेफिनेटली देख पा रहे थे। उन्होंने सबसे पहले टिप ली, ठीक है, उसमें बेंडिंग हो गई अगर सनलाइट थी, ठीक ठीक है, मैं यहाँ पे सन दिखा रहा हूं ऐसे, ठीक है, बेंडिंग हुई थी टिप की। फिर टिप रिमूव कर दी, ठीक है, टिप क्या कर दी, रिमूव कर दी ऐसे, इस तरीके से टिप रिमूव कर दी, तो हम कह रहे हैं no bending, even sun present है तो हमारे पास नो बेंडिंग, है ना, कोई बेंडिंग नहीं हुई। उसके बाद क्या किया, ध्यान से सुनना, देखो उसके बाद उन्होंने क्या किया, ऐसे टिप ली, उसको दो तरीके से कवर किया। एक कवर किया, देखो एक चीज समझो ध्यान से बेटा, ये जो बेंडिंग हो रही है वो यहां से हो रही है, this is point of bending, यहां से बेंडिंग हो रही है। इन्होंने क्या किया, उस टिप को लिया, उस टिप को लिया इस तरीके से, दो टिप ली, मतलब दो, मतलब दो केस लिए उसने, उन्होंने एक क्या किया बेटा, देखो एक इसको यहाँ टिप पर कवर किया बिल्कुल, और एक यहाँ पे कवर किया, देखो फर्क क्या है, और ब्लैक पेपर से कवर किया, देखो क्या किया, ध्यान से सुनो। हम उन्होंने क्या किया, टिप लिया, जो हम बोल रहे हैं कैनरी ग्रास का टिप था, कैनरी ग्रास का टिप था, एक यहां से कवर किया बिल्कुल टॉप से और एक थोड़ा नीचे से, मतलब ये पॉइंट ऑफ बेंडिंग पर यहां कवर किया है, है ना। उन्होंने ये देखा कि यहां के केस में मैं सनलाइट दे रहा हूं और यहां दे रहा हूं, यहां बेंडिंग नहीं हो रही है कोई, आप देख पा रहे हो यहां कोई बेंडिंग नहीं होगी, है ना, यहां नो बेंडिंग, और यहां पर उन्हें बेंडिंग दिख गई, ऐसे कवर किया हुआ है, बेंडिंग हो गई। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है बेटा, यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इन्होंने पॉइंट ऑफ बेंडिंग कवर कर दिया, उसके बाद भी यहां बेंडिंग क्यों हो गई, क्योंकि टिप पर कोई केमिकल बना, वो नीचे की तरफ मूव करके यहां काम किया। समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? इन्होंने क्या किया बेटा, एक ब्लैक पेपर लेके इसको कवर किया एकदम टिप को, और यहां पर तो पॉइंट ऑफ बेंडिंग कवर करी इन्होंने, यहां पर क्या कवर किया, पॉइंट ऑफ बेंडिंग कवर किया, कवर पॉइंट ऑफ बेंडिंग। तो इनको क्या मिला, इनको ये मिला बेटा कि कुछ ना कुछ ऐसा केमिकल है, क्योंकि आप देखो मतलब कहीं ना कहीं बेंडिंग यहां से हो रही है, ठीक है। तो इन्हों और दूसरा इन्होंने ये वाली टिप कवर करी, बेंडिंग क्यों नहीं हुई? क्योंकि वो केमिकल यहां बन के नीचे गया होगा, समझ रहे हो, क्लियर। तो वो केमिकल यहां बन के नीचे की तरफ गया, ठीक है। तो हुआ ये, हुआ ये कि यहां पर कोई बेंडिंग नहीं हुई, इन्होंने एकदम टिप कवर कर दी, यहां पर थोड़ा नीचे कवर किया पॉइंट ऑफ बेंडिंग पे, तो बेंडिंग हो गई। इसका मतलब कवर पॉइंट ऑफ बेंडिंग, इन्होंने क्या कवर कर दिया बेटा, पॉइंट ऑफ बेंडिंग कवर कर दिया, समझ आया। तो फिर भाई यहां तो बेंडिंग हो गई, वहां नहीं हुई। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ केमिकल है, उनको ये आइडिया लग गया कि सम केमिकल जो प्रोड्यूस होता है टिप पे, प्रोड्यूस ऑन टिप, एंड वो मूव कर रहा है डाउनवर्ड, वो मूव किया है बेटा डाउनवर्ड। डाउनवर्ड का मतलब हो गया आ, वो हमारे पास नीचे की तरफ ऐसा प्रॉपर मूव किया है और उसने अपना इफेक्ट दिखाया है। क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें, ये मेरे पास टिप है, this is point of bending, और यहां लाइट का इफेक्ट आया और वो केमिकल नीचे जाके उसने अपना इफेक्ट दिखाया। तो ये चार्ल्स डार्विन और फ्रांसिस डार्विन ने ऑक्सिन को डिस्कवर किया ऐसे। फिर एक सिमिलर वर्क जो था उसके बाद एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था एफ डब्ल्यू वेंट, नाम मेंशन है ncert में। एफ डब्ल्यू वेंट जो थे इन्होंने क्या किया, पर इन्होंने अलग ग्रास का प्लांट लिया, इन्होंने ओट लिया, आप चेक करेंगे ncert में, इन्होंने ओट कोलेप्टाइल लिया है ना, इन्होंने कैनरी ग्रास नहीं लिया, इन्होंने ओट लिया। उस ओट में उन्होंने क्या देखा, देखें बहुत ध्यान से। जैसे मान लो ये ओट की टिप है, इस ओट की टिप पर उन्होंने क्या किया, देखो ध्यान से समझना बेटा, उन्होंने इस ओट की टिप पर इस तरीके से कलेक्ट किया ऑक्सीजन को, क्या लगा के यहां पर ध्यान से देखें, एक अगार प्लेट लगा ली ऐसे, क्या लगा ली, अगार प्लेट, इस तरीके से अगार प्लेट लगा ली, समझिए इस बात को। इस तरीके से हमारे पास क्या लगा ली है, अगार प्लेट, समझो इस बात को। अगार प्लेट क्या होती है, हम करेंगे क्या, जैसे ऑक्सीजन यहाँ टिप से बन के नीचे जाएगा, तो ये जो अगार प्लेट है इस पे ऑक्सीजन को कलेक्ट कर लेंगे। मतलब हम ये कह रहे हैं बेटा, जैसे मान लो ये टिप है, इस पे ये अगार प्लेट लगा ली, तो जो ऑक्सीजन यहां से बनेगा जब नीचे जाएगा तो इसको इस इस अगार प्लेट में कवर कर लेंगे। नीचे से मैंने इसको ब्लॉक किया हुआ है, नीचे नहीं जा पा रहा, तो मैंने यहाँ पे अगार प्लेट पे कवर कर लिया। किसको कवर, किस सॉरी कलेक्ट कर लिया, किसको कलेक्ट कर लिया बेटा, ऑक्सीजन को कलेक्ट कर लिया। तो ऑक्सीजन को कलेक्ट कर लिया किस पे, अगार प्लेट पे, ये चीज समझो। तो अगार प्लेट पर ऑक्सीजन को क्या कर लिया, कलेक्ट कर लिया, ये चीज समझो बेटा, कलेक्ट कर लिया। अब देखो क्या कर रहे हैं, अब ध्यान से सुनना हम लोग क्या कर रहे हैं बच्चे, बहुत ध्यान से सुनना। अब हम क्या करेंगे, उन्होंने वो अगार प्लेट निकाली, और ये कब कब किया उन्होंने, सनलाइट दी ना तभी ऑक्सीजन बनेगा, तो उन्होंने वो अगार प्लेट ऑक्सीजन के साथ वाली कलेक्ट कर ली। This is agar plate. इस अगार प्लेट में क्या है, हमारे पास ऑक्सिन है। समझ आ रहा है? इस अगार प्लेट में हमारे पास क्या है? ऑक्सिन है। ये चीज समझो। तो उन्होंने वो अगार प्लेट जो थी वो क्या कर ली, उन्होंने कलेक्ट कर ली। क्लियर हो गई बात? ये चीज समझ आ रही है? तो उन्होंने वो अगार प्लेट जो थी उसको कलेक्ट कर लिया। उन्होंने इस अगार प्लेट को, ध्यान से देखना बेटा, इस अगार प्लेट को इस टिप पर लगाया, जो टिप कटी हुई थी ओट की, मतलब इसमें ऑक्सिन है। देखो इन्होंने क्या किया, इस प्लांट में ये अगार प्लेट लगा के जो ऑक्सिन बना कलेक्ट कर लिया, फिर इसको अलग कर लिया। अब इसको किस पे लगाया, किसी ऐसे प्लांट की टिप पर लगाया जिसकी टिप कटी हुई थी। अब उन्होंने देखा कि सनलाइट की जरूरत नहीं है क्योंकि केमिकल तो ऑलरेडी प्रेजेंट है और बेंडिंग हो जाएगी विदाउट सनलाइट। देखो यहां पर हम क्या समझे, हमने ये देखा बेटा एफ डब्ल्यू वेंट ने क्या किया, सबसे पहले अगार प्लेट पर वो ऑक्सिन को कलेक्ट किया। वो अगार प्लेट, अगार प्लेट मतलब एक ऐसी चीज जो किसी आ, मतलब एक तरीके का सॉलिड मीडियम होता है, हल्का सा सेमी सॉलिड। तो उसको उस अगार प्लेट को लेकर इस पर लगाया टिप पर, जो टिप विदाउट हमारे पास जो डीकैपिटेटेड टिप थी, तो डीकैपिटेटेड टिप पर लगा दिया इसको, और उसमें हमारे पास बेंडिंग हो गई विदाउट लाइट। अब ये बेंडिंग विदाउट लाइट क्यों हुई है? बेंडिंग विदाउट लाइट हुई है ड्यू टू ऑक्सिन। तो विदाउट लाइट बेंडिंग हो गई ऑक्सिन की वजह से। ये चीज समझो बेटा। तो ये एक तरह की एक्सीडेंटल डिस्कवरी तो डार्विन की थी, इन्होंने प्रॉपर उसको सेपरेट किया। तो आपने समझना है, अगर आपको देखो तीन यहाँ पर पॉइंट बनेंगे जो आपको ध्यान रखना है। एक्चुअल में क्या है, अगर आपको क्वेश्चन आता है कि ऑक्सिन की डिस्कवरी किसने की, तो आप मार्क करेंगे उसमें हमारे पास Darwin, Charles Darwin, Francis Darwin, ठीक है। अगर आपको दूसरा सेकंड क्वेश्चन आता है, ध्यान से सुनेंगे, अगर आपको सेकंड क्वेश्चन ये आता है कि यहां पर हम ये कहते हैं कि ये तो ऑक्सिन की डिस्कवरी है, अगर आपको सेकंड क्वेश्चन ये आता है बेटा कि ऑक्सिन को अगार प्लेट पर किसने सेपरेट किया, अगार प्लेट पर सेपरेट किसने किया, तो आप मार्क करेंगे सेपरेट किसने किया बेटा, हमारे पास एफ डब्ल्यू वेंट ने। और एक्चुअल में पर तब भी हम लोग ऑक्सिन को फ्री फॉर्म में आइसोलेट नहीं कर पाए। व्हाट इज फ्री फॉर्म? मतलब प्रॉपर उसको एक सेपरेशन नहीं कर पाए। तो अगर आपसे कोई ये पूछे कि ऑक्सिन को, ध्यान से सुनेंगे बेटा, अगर आपसे कोई ये पूछे कि जो ऑक्सिन है हमारे पास, जो ऑक्सिन है हमारे पास, उस ऑक्सिन को ध्यान से समझे, वो जो ऑक्सिन है उसको प्योर फॉर्म में आइसोलेट किसने किया, प्योर फॉर्म में। तो प्योर फॉर्म में आइसोलेट साइंटिस्ट का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ये ncert ने मेंशन किया है कि उसको ह्यूमन यूरिन से आइसोलेट किया था। एक्चुअल में वो पर्सन को डिजीज थी पेलेग्रा। मेरी बात समझना ध्यान से, ऑक्सिन कोई सिंगल कंपाउंड नहीं है, ग्रुप ऑफ कंपाउंड है। ऐसा कोई भी कंपाउंड जो प्लांट में कुछ पर्टिकुलर टाइप की ग्रोथ करा सके उसे ऑक्सिन बोलेंगे। दूसरा, ऑक्सिन तो केमिकल है ना, एक पर्टिकुलर केमिकल है, केमिकल कंपाउंड है। ऐसा मिलता जुलता केमिकल हमें ह्यूमन यूरिन से आइसोलेट किया गया, और किसने किया, कोगल एंड स्मिथ ने। तो साइंटिस्ट का नाम आप छोड़ भी सकते हो, पर चाहो तो लिख लो, कोगल एंड स्मिथ ने हमारे पास ये काम किया और ह्यूमन यूरिन से इसे आइसोलेट किया और उसका नाम था इंडोल एसिटिक एसिड। नाम याद करना, इंडोल एसिटिक एसिड, ठीक है। तो बेसिक आपने ये समझना है, डिस्कवरी को लेके ये डिटेल्स हैं जो ऑक्सिन की आप याद रखें। यहां तक समझ आ गया? ये बेसिक डिटेल है जो ऑक्सिन की आप, आप क्या करेंगे, प्रॉपरली याद रखेंगे, ठीक है। अब हम इसके आगे मूव कर रहे हैं बेटा, इसके आगे मूव कर रहे हैं और हम क्या देख रहे हैं उसको समझना है आपने, ठीक है। नेक्स्ट डिटेल जो हम समझ रहे हैं वो है बेटा बायोएसे। नाउ बायोएसे क्या होता है, क्यों पढ़ते हैं, इसको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि ये इसी चैप्टर में टॉपिक है बायोएसे। सबसे पहले समझो, ध्यान से जानो बेटा, सबसे पहले ये समझो कि हमारे पास जो बायोएसे होता है उसका मतलब एक्चुअल में क्या होता है, टेस्ट। देखो एसे वर्ड का मतलब होता है टेस्ट, बायो वर्ड का मतलब है लिविंग से रिलेटेड, समथिंग लिविंग, है ना। तो हम क्या करते हैं, बायोएसे क्या होते हैं बेटा, स्टार्टिंग में जब जब हार्मोन्स की डिस्कवरी हो रही थी तो उसके साथ साथ उसके बायोएसे डेवलप हुए। Now bioassay is basically it is test, it is test to find, find role. समझ लो इस बात को, प्रीवियस ईयर चेक करना बेटा, तीन साल पहले क्वेश्चन आया हुआ है इस पे। रोल एंड कंसंट्रेशन, कितने अमाउंट पे, at which this role occur. समझ लो ये रोल क्या है, कितना क्या रोल करता है और किस कंसंट्रेशन पर ये रोल होता है। मतलब बायोएसे क्या है, एक ऐसे टेस्ट हैं जिनके थ्रू हम क्या करते हैं, ये बताते हैं कि हार्मोन का क्या रोल है और कितने अमाउंट पर वो रोल होता है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है बेटा हमारे पास, एग्जाम्पल है, हम ओट का नाम रखते हैं अवीना, मतलब ओट जो होता है, ओट, ओट प्लांट का साइंटिफिक नाम है अवीना सटाइवा, अवीना सटाइवा उसका बायोनोमियल नोमेनक्लेचर है। तो हम ये कहते हैं कि एग्जाम्पल है हमारे पास अवीना कोलियोप्टाइल कर्वेचर टेस्ट, ठीक है, अवीना कोलियोप्टाइल कर्वेचर टेस्ट। ये टेस्ट क्या था, एक ग्राफ प्लॉट करते हैं, आपको समझ आ जाएगी, एक मिनट लगेगा इसमें, कि हमने क्या किया था, कटी हुई टिप ली थी, ध्यान से सुने, हमने क्या किया था, कटी हुई टिप ली थी, उस कटी हुई टिप में मैंने यहां पर अगार प्लेट रखी हुई थी ऐसे टॉप पर, ये टिप है बेटा, कोलियोप्टाइल है ये, तो कोलियोप्टाइल है किस प्लांट का, अवीना का, तो इसमें अगार प्लेट है, उस अगार प्लेट में ऑक्सिन है, इस अगार प्लेट में क्या है, ऑक्सिन है। देखो अवीना कोलियोप्टाइल कर्वेचर टेस्ट जो है वो क्या बताएगा कि ऑक्सिन क्या काम करता है और कितनी कंसंट्रेशन पे करता है। तो क्या हुआ, इस अगार प्लेट में हमने ऑक्सिन रखा हुआ था, क्या रखा हुआ था, ऑक्सिन। तो हमने ये देखा, हमने ये देखा बेटा, हमने ये देखा कि कंसंट्रेशन ऑफ, ध्यान से सुनना बेटा, हमने ये देखा कि कंसंट्रेशन ऑफ, सुन, समझना इस बात को, जितना ज्यादा इसमें ऑक्सिन होगा उतना यहां से डिग्री ऑफ बेंडिंग आएगी। मतलब क्योंकि ये टिप ऐसे थी, ये बेंड क्यों करी, बिकॉज ऑफ ऑक्सिन, समझ लो। तो जितनी ज्यादा यहां कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सिन होगी अगार प्लेट में, उतनी ज्यादा बेंडिंग होगी। तो हमने क्या पता किया, सबसे पहले हमने इस, इस बायोएसे के थ्रू फंक्शन पता किया। ना फंक्शन क्या पता चला, फंक्शन पता चला कि टिप की बेंडिंग हो रही है। अच्छा, दूसरा हमें यह पता चला कि डिग्री ऑफ बेंडिंग, कितनी बेंडिंग हो रही है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, degree of bending is directly proportional to concentration of auxin. तो व्हाट आर बायोएसे, ध्यान सुनेंगे, व्हाट आर बायोएसे. बायोएसे वो टेस्ट होते हैं, हर एक हार्मोन के अलग होते हैं, जो बेसिकली उस हार्मोन का रोल बताते हैं और ये बताते हैं कि किस कंसंट्रेशन पे वो रोल होता है, इसे बायोएसे कहते हैं। तो हम एक दो बायोएसे सारे हार्मोन्स के याद करते हैं, नाम याद करते हैं, ऑल्दो मैंने कुछ डिटेल बताई है पर नॉर्मली नाम याद करते हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन आता है नीट में कि ये नाम में से कौन सा बायोएसे किस हार्मोन का है। ठीक होगी बात। चलिए आगे चलेंगे, आगे चलेंगे और हम क्या जानेंगे बेटा, ऑक्सिन की कुछ डिटेल जानेंगे जो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली डिटेल हमने डिस्कवरी की बात कर ली। देखो हमने डिस्कवरी के बारे में पढ़ लिया, तो डिस्कवरी के बारे में हमने दो तीन नाम पढ़े हैं। एक पढ़ा है डार्विन, ठीक है, दूसरा हमने पढ़ा बेटा, दूसरा हमने पढ़ा, एक तो डार्विन पढ़ा, सेकंड नाम हमने क्या पढ़ा बेटा, सेकंड नाम जो था हमारे पास एफ डब्ल्यू वेंट की बात कर ली। इसके बाद सुनो ध्यान से बेटा, हमने डिस्कवरी में ये चीज बात कर ली। अब हम क्या बात कर रहे हैं समझना इस बात को, ये तो हमने डिस्कवरी की बात करी है ना, ये हमने किसकी बात करी है, डिस्कवरी की। ये क्लियर हो गई बात, ठीक है, ये हमने डिस्कवरी की बात करी। अब सुनना ध्यान से, आफ्टर दैट डिस्कवरी जो हमने यहाँ डिस्कशन कर लिया, उसके बाद हम बात कर सकते हैं इसकी आ, कि कहाँ बनता है ऑक्सिन, बनता कहाँ पे है। हम कहेंगे साइट ऑफ सिंथेसिस। ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट होते हैं बेटा। देखो आप क्या करो, एक प्लांट ले लो, ऐसे प्लांट की टिप है ये, है ना, और ये रूट की टिप है यहाँ पे। तो बेसिकली कहाँ बनेगा हमारे पास, रूट एंड शूट की टिप पर, वहां पर हमारे पास ऑक्सिन बनता है। रूट और शूट की टिप पर हमारे पास क्या होता है, ये हार्मोन बनता है, क्योंकि वहीं पर ग्रोथ हो रही होती है, इलोंगेशन करा रहा होता है ये। तीसरी चीज, थर्ड पॉइंट है बेटा जो आपको ध्यान रखना है इसमें, थर्ड पॉइंट है कि हमारे पास इसकी टाइप क्या है। एक्चुअल में हम क्या करते हैं, ऑक्सिन तो एक ग्रुप ऑफ केमिकल है, हम हर उस केमिकल को जो उस तरह की एक्टिविटी करे उसे हम कहते हैं उसकी टाइप, उसे हम क्या बोलते हैं, उसकी टाइप। फॉर एग्जाम्पल नेचुरल जो ऑक्सिन होगा वो प्लांट से मिलेगा, तो हम यहां पर लिखते हैं नेचुरल ऑक्सिन, ये वो ऑक्सिन है जो मुझे प्लांट में मिलता है, ठीक है। और मुझे एक खास चीज दिखती है कि ऑक्सिन में एक, एक अमीनो एसिड होता है ट्रिप्टोफान, उसके जैसे रिंग होती है, भी बताते हैं इसको। देखो नेचुरल ऑक्सिन का नाम है इंडोल एसिटिक एसिड, ये पहला ऑक्सिन है। मेरी बात समझना, auxin is a group of compounds, है ना। तो उसमें से एक एग्जांपल हमने क्या लिखा, I A A, indole acetic acid. फिर हमने लिखा I B A, indole butyric acid, ठीक, इसको हमने लिखा I B A, I A A, I B A, दो एग्जाम्पल हैं नेचुरल ऑक्सिन के। अब मेरी बात समझो, ऑक्सिन प्लांट में है, मैं चाहता हूं कि इसको एग्रीकल्चर में भी यूज करो। एक तरीका ये है कि इसे प्लांट में से निकालो, दूसरा तरीका ये है अगर आप मिलता जुलता केमिकल अगर लैब में बना सकते हो, इंडस्ट्री में बना सकते हो, तो उसे आप कहते हो सिंथेटिक ऑक्सिन। तो हमारे पास, हमारे पास सेकंड जो है बेटा वो है हमारे पास सिंथेटिक ऑक्सिन। सेकंड क्या है हमारे पास, सिंथेटिक ऑक्सिन है, सिंथेटिक ऑक्सिन। तो सिंथेटिक ऑक्सिन जो है हमारे पास वो क्या है, उसके नाम है हमारे पास N A A. N A A की फुल फॉर्म बेटा, इनकी फुल फॉर्म एक्सपेंडेड फॉर्म आती है, नेफ्थलीन एसिटिक एसिड, ठीक है, क्लियर। और एक लिख रहे हैं two four D, two four dichloro, नाम याद करना है इसका, फिनॉक्सी एसिटिक एसिड। अब ये इतना बड़ा नाम कौन याद करेगा, आपको करना है क्योंकि एग्जाम में फुल फॉर्म भी आई हुई है। तो हमने क्या याद करने, और भी होते हैं पर हमें ये याद करने, दो नेचुरल ऑक्सिन का नाम, दो सिंथेटिक, ये प्लांट से मिल जाते हैं, ये हम लैब में बनाते हैं, उनके जैसी एक्टिविटी है। अब मेरी बात समझना, हम जब अमीनो एसिड पढ़ते हैं तो उसमें एक अमीनो एसिड होता है, ध्यान से सुनेंगे बेटा, एक अमीनो एसिड होता है जिसका नाम ट्रिप्टोफान है। देखना ध्यान से, हम इस तरीके से उसको बना लेते हैं, ऐसे इस तरीके से बना लेते हैं, ये आर ग्रुप है। इस आर ग्रुप की जगह हम इस तरीके की एक रिंग बनाते हैं, ऐसे इस तरीके की एक रिंग बनाते हैं, इसे इंडोल रिंग कहते हैं, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, इंडोल रिंग। तो ऑक्सिन जो होता है उस अमीनो एसिड से बनता है। असल में क्या करते हैं, प्लांट में किसी चीज को बनाने के लिए, कोई पर्टिकुलर केमिकल बनाने के लिए एक वर्ड यूज करते हैं, प्रीकर्सर। प्रीकर्सर मतलब किससे बना, ऑक्सिन किससे बनता है, उसका प्रीकर्सर है एक अमीनो एसिड जिसका नाम हम क्या रखते हैं, ट्रिप्टोफान, और उस पर कौन सी रिंग होती है, इंडोल। तो हम अगर यहाँ पे फोर्थ पॉइंट आपको समझाएं जो बहुत इंपॉर्टेंट है बिफोर रोल, वो है मेरे पास प्रीकर्सर। तो ऑक्सिन का प्रीकर्सर क्या है बेटा, वो है मेरे पास क्या, tryptophan amino acid. Now this tryptophan amino acid, आप ट्रिप्टोफान अमीनो एसिड जो है इसका प्रीकर्सर है, इससे बनेगा मेरे पास ऑक्सिन। और ये प्रीकर्सर वर्ड का मतलब इससे बनेगा क्योंकि इस पे कौन सी रिंग होती है, इंडोल रिंग। तो ऑक्सिन इंडोल कंपाउंड कहते हैं, इंडोल रिंग है, है ना। तो आपने क्या क्या समझा, कहां बनता है, साइट ऑफ सिंथेसिस।
और टाइप इज नेचुरल और सिंथेटिक, दो टाइप के हैं हमारे पास। दूसरा हमने उसका प्रीकर्सर लिख लिया, इससे बनता है ट्रिप्टोफान अमीनो एसिड से, ठीक है। ये चीज समझ आ रही है बेटा। आप अगर मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर में मिनरल्स के रोल पढ़ेंगे, वहां जिंक को लेकर लिखा है it involve in auxin biosynthesis. Make sure आप जरा देख लें उसे एक बार। Mineral nutrition second chapter plant physiology, उसमें जिंक को लेकर लिखा है इन्वॉल्व इन ऑक्सिन बायोसिंथेसिस, ठीक है। अब आ जाओ ऑक्सिन के रोल जो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें क्या करनी है, उन रोल्स को समझना है ना, रोल्स और एक्सप्लेनेशन की बात करनी है। सबसे पहला रोल, फर्स्ट रोल जो है ऑक्सिन का, ध्यान से समझेंगे। पहला रोल क्या है बेटा, फर्स्ट रोल क्या है, हम एक एक रोल पढ़ेंगे। एक्चुअली मैंने क्या किया है, टोटल सेवन रोल बात किए हैं और उन रोल की एक्सप्लेनेशंस हैं। जैसे फर्स्ट रोल मैं यहां से स्टार्ट करता हूं कि ऑक्सिन जो है एपिकल डोमिनेंस प्रमोट करता है। ऑक्सिन प्रमोट क्या चीज, एपिकल डोमिनेंस। क्या प्रमोट करता है, एपिकल डोमिनेंस प्रमोट करता है। अब ये एपिकल डोमिनेंस क्या होता है उसको देख लेते हैं। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, साथ के साथ उसकी एक्सप्लेनेशन लेंगे। ध्यान से देखें बेटा, ध्यान से देखें व्हाट इज एपिकल डोमिनेंस, क्योंकि एक्सप्लेनेशन भी चाहिए हमें। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, एपिकल डोमिनेंस। ये क्या होता है, एक एक रोल की एपिकल डोमिनेंस वर्ड का मतलब समझेंगे। देखो हमने कहा कि ये प्लांट है, ये इस तरीके से प्लांट है, इसकी टिप पे क्या है, ऑक्सिन बन रहा है। किसकी सिंथेसिस हो रही है, ऑक्सिन की सिंथेसिस हो रही है इसकी टिप में। ऑक्सिन ऐसे टिप में बन रहा है हमारे पास, है ना, ऑक्सिन ऐसे टिप में बन रहा है। होता यह है कि ऑक्सिन टिप में बनता है तो इसकी टिप की ग्रोथ कराता है। मतलब हम ये कहते हैं कि जब तक ऑक्सिन रहेगा ये टिप की ग्रोथ कराएगा, ब्रांचेस बनने नहीं देगा। मतलब ऑक्सिन क्या करेगा, हमारे पास प्लांट की किसकी ग्रोथ कराएगा, टिप की ग्रोथ कराएगा। तो टिप की ग्रोथ का मतलब, टिप को हम कहते हैं एपेक्स। एपेक्स डोमिनेंट है। डोमिनेंट का मतलब मेनली किसकी ग्रोथ हो रही है, टिप की ग्रोथ हो रही है, टिप पे से ऐसे ऊपर बढ़ रहा है। तो उसमें हम क्या करते हैं, टिप की ग्रोथ होती है और मेरे पास ब्रांचेस क्या है, ब्रांचेस उसकी क्या होंगी, सप्रेस करती हैं। ब्रांचेस हमारे पास क्या होती हैं, सप्रेस हो जाती हैं। व्हाट इज सप्रेस? ब्रांचेस जो है हमारे पास वो बनती नहीं है। तो हम ये कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि ऑक्सिन जो है हमारे पास, ऑक्सिन जो है उसमें उसकी टिप की ग्रोथ हो रही है और ब्रांचेस क्या हो रही हैं, सप्रेस हो रही हैं। उसको हमने कहा कि auxin promote apical dominance. Clear हो गई बात? ऑक्सिन प्रमोट एपिकल डोमिनेंस का मतलब है कि जो टिप हमारी ग्रो करी और ब्रांचेस नहीं बनी। अब मेरी बात सुनो, इसको कहां यूज कर सकते हैं? मान लो अगर मैं इस किसी प्लांट टिप से ग्रो कर रहा है, ये प्लांट है, ये टिप से ग्रो कर रहा है, टिप ग्रो कर रही है इसकी।
हमारे पास टिप ग्रो कर रही है। मैंने क्या किया, मैंने अगर इसकी टिप को हटा दिया तो ब्रांचेस बनने लगेंगी। इसको हम कहाँ यूज करते हैं, दो जगह। पहला हम क्या करते हैं, hedge making. What is hedge making? Hedge making जो पार्क्स वगैरह में आप देखोगे, पार्क्स वगैरह में वो क्या करते हैं, सीजर लेके, बड़ी सी सीजर होती है उससे कुछ कट कर रहे होते हैं, तो बेसिकली टिप काट रहे होते हैं ताकि नीचे से ब्रांचेस बन जाए। ये समझ आ रहा है, नीचे से ऐसा ब्रांचेस बन जाए उसके लिए वो क्या करते हैं, टिप काट देते हैं। तो पार्क्स वगैरह में हेज मेकिंग, हेज क्या होता है, झाड़, मतलब पूरा पर ऐसा फैल जाए नीचे, है ना, प्लांट। तो पार्क्स में जो साइड में लगे रहते हैं, वॉकिंग जो हमारे पास प्लेटफॉर्म होता है जो चलने के लिए पार्क्स में, उसके आसपास ऐसा पार्क्स में जो प्लांट्स रहते हैं उस पर वो उसको सीजर होती है बड़ी सी, उससे कट कर देते हैं ऐसे, है ना, ठीक है। उसके बाद एक हम यूज कर सकते हैं इसको टी प्लांटेशन में। अब टी प्लांटेशन में कैसे यूज कर सकते हैं बेटा? टी प्लांटेशन में क्या होता है, अगर आप उसकी टिप काट दो तो नीचे फैलेगा, तो उसमें ज्यादा लीफ आएंगी, तो टी में मुझे लीफ चाहिए। तो एपिकल डोमिनेंस फीचर है, उसकी एप्लीकेशन क्या है समझ लो। रोल का नाम है एपिकल डोमिनेंस, रोल का नाम है एपिकल डोमिनेंस, उसकी एप्लीकेशन है दो, हेज मेकिंग और क्या है बेटा, और हेज मेकिंग और टी प्लांटेशन में, ये दो जगह इसकी एप्लीकेशन है, है ना। ये हो गया ऑक्सिन का पहला रोल, है ना। सेकंड रोल, क्योंकि हमें क्या करना है बेटा, रोल समझना है हमें। सेकंड रोल बेटा, ऑक्सिन क्या करता है, रूटिंग करता है स्टेम कटिंग में। Now rooting in stem cutting का क्या मतलब है, जरा देख लेते हैं। देखो बेटा ध्यान से देखो, रूटिंग इन स्टेम कटिंग का क्या मतलब है जरा देखते हैं। देखो इस चीज को समझो, एकदम इंपॉर्टेंट है ये। देखो मान लो हमारे पास, हमने क्या किया, इस चीज को समझो। मान लो हमारे पास क्या है, ये ये कोई प्लांट है, ये मान लो कोई प्लांट है रोज का, ये रोज का प्लांट है, कोई रोज है मान लो, इसकी हमने स्टेम काट ली ऐसे, हम लोग करते हैं ना उसकी स्टेम काटते हैं, ये स्टेम काट ली ऐसे, है ना। इस स्टेम पर हम ऑक्सिन अप्लाई कर देंगे, इस स्टेम पर हम क्या कर देंगे ऐसे, यहाँ ऑक्सिन अप्लाई कर देते हैं, ऑक्सिन लगा देते हैं उस पर। तो जब ऑक्सिन अप्लाई करते हैं तो इस स्टेम पर रूट्स आ जाती हैं। रूट्स आने का मतलब जैसे ये स्टेम थी, इस स्टेम पर ऐसे क्या बनने लगती हैं, रूट्स बनने लगती हैं। इन रूट्स को हम कहते हैं एडवेंटिशियस रूट। जो रूट अदर देन रेडिकल आती है उसको हम क्या नाम देते हैं, एडवेंटिशियस रूट का नाम देते हैं। तो हमने लिखा रोज, रोज, रोज की ये क्या है बेटा, स्टेम कटिंग है। रोज की क्या है, ये स्टेम कटिंग है, और इससे हम क्या बना रहे हैं, एडवेंटिशियस रूट बना रहे हैं ना। एडवेंटिशियस क्या बना रहे हैं, रूट बना रहे हैं, ये चीज समझो। तो स्टेम कटिंग से हमने क्या बना दी, एडवेंटिशियस रूट, ये चीज समझो, क्लियर है, ठीक है। तो इस हमने बोला रोज, रोज की हमने क्या करी है बेटा, स्टेम कटिंग, और उस पर ऑक्सीजन लगा के रूट बन गई। तो इसी को, अच्छा ये कहाँ यूजफुल है, हॉर्टिकल्चर में।
जो हमारे पास यूज इन हॉर्टिकल्चर इंडस्ट्री, मतलब फ्लावर से रिलेटेड, वहां इसका यूज हो गया। तो now this is second role, है ना। ये हमारे पास क्या हो गया बेटा, ये हमारे पास क्या हो गया, सेकंड रोल हो गया किसका, ऑक्सिन का, है ना। ये सेकंड रोल हो गया हमारे पास किसका, ऑक्सिन का। ये चीज समझ सकते हैं आप। तो हमने क्या क्या लिखा, auxin promote apical dominance, second लिखा रूटिंग इन स्टेम कटिंग, है ना। ऑक्सिन क्या प्रमोट कर रहा है, रूटिंग प्रमोट कर रहा है स्टेम कटिंग में। थर्ड क्या है बेटा, ऑक्सिन क्या प्रमोट करता है, auxin promote parthenocarpy. Now what is parthenocarpy, ये इंपॉर्टेंट है। पार्थेनोकार्पी क्या होता है बेटा, बिना सीड के फ्रूट बनना, है ना। बिना सीड के फ्रूट बनना उसे पार्थेनोकार्पी कहते हैं। जरा समझो पार्थेनोकार्पी क्या होता है, ध्यान से देखना बेटा। हम आपको पार्थेनोकार्पी समझा रहे हैं क्योंकि एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी, नहीं तो याद नहीं होगा। पार्थेनोकार्पी समझ रहे हैं, देखो कैसे समझ रहे हैं। मान लो ये आपके पास हम ये स्ट्रक्चर होता है जिसे पिस्टिल कहते हैं, इसमें इसे हम ओवरी कहते हैं। होता ये है कि जब पॉलन ग्रेन यहां गिरता है, पॉलन और पॉलन ट्यूब बनती है ऐसे, तो ओवरी में ऑक्सिन का लेवल नेचुरली इंक्रीज होता है। ऑक्सिन का लेवल क्या होता है, इंक्रीज होता है। उसके बाद ये ओवरी कन्वर्ट हो जाती है किसमें, फ्रूट में। समझ लो इस बात को, ओवरी फ्रूट में कैसे कन्वर्ट होती है, क्योंकि जो ऑक्सिन है उसका लेवल क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। ऑक्सिन का लेवल क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा और ओवरी कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, फ्रूट में। ओवरी कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, हमारे पास फ्रूट में। ऐसा हमारे पास होता है। तो हमारे पास ये पॉलन है, पॉलन को हमने यहां पर ऐसे कर दिया, ठीक है, पॉलन को इस तरीके से कर दिया और ऑक्सिन का लेवल बढ़ गया और फ्रूट फॉर्मेशन हो गई। अगर मैं ऑक्सिन बाहर से दे दूं तो बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट बनवा सकते हैं। मतलब क्या हुआ, मैं ये कह रहा हूं बेटा कि आप बाहर, ये तो तब है जब पॉलन आया, लेकिन आप क्या करो, बिना पॉलन के बाहर से ऑक्सिन अप्लाई कर दो उन पे, फ्लावर्स पे, तो क्या हो जाएगा, बिना मतलब उसके पॉलिनेशन के फ्रूट बन जाएगा। ऐसे फ्रूट में क्या नहीं होगा, सीड नहीं होगी, क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं होगी। तो इसे हम क्या कहते हैं, पार्थेनोकार्पी। तो पार्थेनोकार्पी होता है seedless fruit, seedless fruit. Repeat कर रहा हूं, नेचुरली क्या होता है, जब पॉलन ग्रेन आता है और फर्टिलाइजेशन होती है तो ये ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट होती है। लेकिन अगर हम बाहर से ऑक्सिन एक्सटर्नली डाल दें तो ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट हो जाएगी। अब पॉलन तो आया नहीं तो सीड नहीं बनेगा क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं हुई। तो पार्थेनोकार्पी का मतलब है हमारे पास सीडलेस फ्रूट, है ना, सीडलेस फ्रूट बनाना। तो सीडलेस फ्रूट कहां बेनिफिट करेगा अगर आपसे पूछा जाए, कि सीडलेस फ्रूट बेनिफिट कहाँ करेगा। आप सोचो जरा, हम कहेंगे सीडलेस फ्रूट जो बेनिफिट करेगा बेटा, बेनिफिट करेगा, वो बेनिफिट करता है जूस इंडस्ट्री को, क्योंकि उनको सीड की बड़ी इशू होती है ना कि सीड ना हो तो ही अच्छा है, क्योंकि जूस बनाते वक्त उन्हें जो कमर्शियल तरीके से जूस बनाते हैं उनमें तो प्रॉब्लम है ना सीड। दूसरी बात बेटा, हमारे पास अगर मैं आपसे पूछूं कौन सा ऐसा फ्रूट है जिसमें पार्थनोकार्पी बेनिफिट नहीं करेगा, जिसका सीड खाते हो, जैसे कि अनार, पोमीग्रेनेट, उसमें हमें पार्थनोकार्पी बेनिफिट नहीं करेगा। तो पहले क्या पढ़ा हमने, auxin promote apical dominance, second पढ़ा rooting in stem cutting, third पढ़ा और तो ऑक्सिन प्रमोट पार्थनोकार्पी। ये चीज समझ आ गई। फोर्थ रोल बेटा हम लोग बात करेंगे, फोर्थ रोल की बात करेंगे जो है हमारे पास, वो क्या है बेटा? फोर्थ रोल आपने डायरेक्ट याद करना और नीट में आया हुआ है कि ऑक्सिन जो है एक्चुअल में इसके अलावा इथिलीन भी करता है। Auxin promote flowering in, flowering in किसमें, हमारे पास पाइनएप्पल। तो पाइनएप्पल में वो क्या कराता है, फ्लावरिंग कराता है। ऑक्सिन क्या कराता है, फ्लावरिंग कराता है किसमें, पाइनएप्पल। ये चीज समझ आ रही है? पर्टिकुलर एग्जांपल देके बना रखा है क्योंकि पाइनएप्पल एक अलग टाइप का फ्रूट है, उसे कंपोजिट फ्रूट कहते हैं, हम मॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे इसे, ठीक है। फिफ्थ रोल हमारे पास क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। फिफ्थ रोल कि ऑक्सिन जो है, ऑक्सिन हमारे पास क्या करता है, ध्यान से सुनना, ऑक्सिन जो है हमारे पास act as weedicide, weedicide against dicot. इसको जरा समझते हैं, ये इंपॉर्टेंट है समझना, और इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज और बताएंगे, ध्यान से देखो बेटा। Auxin act as weedicide, weedicide का क्या मतलब है इसको समझना, इसको समझना, ऑक्सिन एक्ट एज वीडीसाइड का क्या मतलब है, इसको देखो। हमारे पास, ध्यान से सुनना बेटा, हमारे पास क्या होता है, देख इस चीज को समझना कि मेरे पास ये दो तरह के प्लांट लिख रहा हूं मैं, दो तरह के प्लांट लिख रहा हूं, एक ये है जिसमें ये लीफ बना दी मैंने ऐसे, एक ये प्लांट है, इसकी लीफ मैंने ऐसे बनाई हुई, ठीक है, ये लीफ बनाई हुई है। अब ये वाला जो प्लांट है, मान लो इसे डाइकॉट कह रहा हूं और इसको मैं कह रहा हूं मोनोकोट। होता ये है कि अगर मैं हाई कंसंट्रेशन पे ऑक्सिन डालूं, हाई कंसंट्रेशन मतलब ज्यादा अमाउंट, तो हाई कंसंट्रेशन में ऑक्सिन जो होगा वो क्या करता है, लीफ का, लीफ को गिरवा देता है। लीफ फॉल कह रहे हैं उसे, लीफ फॉल के लिए एक वर्ड यूज करते हैं डीफोलिएशन। तो ऑक्सिन क्या करता है, लीफ को गिरवा देता है, जिसे हम डीफोलिएशन कहते हैं, है ना, डीफोलिएशन कहते हैं। वो लीफ गिरवा देता है और वो किस पर करता है, वो डाइकॉट पे करता है, इस पे नहीं, ठीक है, किस पे, ऑन डाइकॉट। तो एक तरीके से वो किसको किल करता है, किल करता है डाइकॉट प्लांट को, किल डाइकॉट प्लांट। अब इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है, इस बात को समझना है आपने। हम क्या करते हैं, मान लो एक ग्रास का लॉन बनाना है। What is grass lawn? Grass का लॉन जो है बेटा उसमें मुझे जो प्लांट चाहिए होता है वो मोनोकोट चाहिए, क्योंकि घास चाहिए वहां पे, घास मोनोकोट होती है, ग्रास इज मोनोकोट। तो in a grass lawn we require monocot plant. तो मैं क्या यूज करूंगा, मैं ऑक्सिन यूज करूंगा। तो वहां जो भी वीड होंगे, देखो वहां पे ग्रास जो है वो मोनोकोट है और डिजायरेबल है। डिजायरेबल मतलब मुझे चाहिए। और जो आपके पास डाइकॉट है वो अनडिजायरेबल प्लांट है क्योंकि वो वीड है। तो मैं क्या करूंगा, ऑक्सिन अप्लाई करूंगा और वो सारे डाइकॉट प्लांट जो वीड है वो मर जाएंगे। तो इसे हम कहते हैं auxin act as weedicide on dicot. तो ग्रास का लॉन बनाने में हेल्पफुल है। एप्लीकेशन क्या होगी, ग्रास का लॉन। लेकिन काम कैसे कर रहा है, लीफ गिरा दे रहा है, ठीक है। इसको बेटा ये, ये रोल आपको समझना है, ये जो रोल मैंने बोला कि auxin act as weedicide against dicot, और मुझे हेल्प करेगा ग्रास का लॉन। क्या बनाएंगे, ग्रास का लॉन, आपका लॉन बना लेंगे, है ना, ठीक है। ग्रास का हम लोग लॉन मेकिंग करेंगे, है ना, ग्रास का लॉन बना लेंगे, क्लियर, ठीक है। हाँ, तो अब ये तो कितने रोल हो गए, फाइव रोल हो गए। और मैं बेटा ऐसे इसलिए लिख रहा हूं कि आपको यही रोल नीट के लिए याद करना है, एक्सप्लेनेशन तो चाहिए, वो तो समझने के लिए, याद ऐसे करना है इसको, ठीक है। अब इसके अलावा बेटा एक चीज और इसमें बना, बतानी थी मैंने आपको कि एक क्वेश्चन आता था, एक क्वेश्चन था आपके पास, आपको टेंथ में पढ़ाया होगा, एक वर्ड एजेंट ऑरेंज ना, what is agent orange? Agent orange क्या है एक्चुअल में? एजेंट ऑरेंज है क्या बेटा? हमारे पास टू फोर डी करके ऑक्सिन था, ध्यान से सुनना, एक वॉर हुई थी वियतनाम में, एक वॉर हुई थी वियतनाम में। वियतनाम वॉर में क्या हुआ था, ऑरेंज कलर के बॉक्सेस में ऑक्सिन था मान लो। उन्होंने क्या किया था, ऑक्सिन को ऊपर से गिराया था ट्रीज पर, उससे ट्रीज की लीफ गिर गई थी, ठीक है। तो ऑक्सिन को यूज किया था लीफ गिराने के लिए, क्यों? क्योंकि दूसरी कंट्री के जो ट्रूप्स थे वो फॉरेस्ट में छुपे हुए हैं, लीफ गिर जाएगी तो विजिबल हो जाएगा ना वो लोग, तो उसे हमने नाम दिया एजेंट ऑरेंज। तो agent orange is basically nothing but, ध्यान से सुनेंगे, agent orange is nothing but a auxin जिसका नाम टू फोर डी था, जिसको वियतनाम वॉर में यूज किया as a defoliator, as a defoliator. आपसे ये नहीं पूछेगा उस, उस, आ, उस मतलब वॉर में यूएसए था नहीं था, वो सब मतलब नहीं है हमें। तो एजेंट ऑरेंज किसके लिए वर्ड यूज करते हैं, ऑक्सिन, और वो भी टू फोर डी। ये चीज समझ आ रही है बेटा, ये चीज समझ आ रही है? तो ये हमने कितने रोल पढ़ लिए ऑक्सिन के, ये हमने पढ़ लिए ऑक्सिन के बेटा कितने रोल, बेसिकली हमने फाइव रोल पढ़ लिए। अब हम डिस्कस कर सकते हैं सिक्स्थ रोल ऑक्सिन का, दैट इज बेसिकली ऑक्सिन क्या करता है, auxin promote cell division and xylem differentiation. ये सिक्स रोल है, एंड जाइलम डिफरेंशिएशन। इसको समझना है क्या है।
ध्यान से देखिए बेटा, ऑक्सिन क्या करता है, ऑक्सिन क्या करता है, इसको समझो आप। ऑक्सिन क्या करता है, हमारे पास मान लो ये आप प्लांट बनाओ ऐसे, इस तरीके से प्लांट बनाओ, तो टिप में सेल डिवीजन प्रमोट कर रहा है, क्योंकि सेल डिवीजन के लिए दो हार्मोन चाहिए। तो टिप में मेरे पास क्या प्रमोट कर रहा है, सेल डिवीजन प्रमोट कर रहा है। ये चीज समझ आ रही है, सेल डिवीजन। उसके साथ साथ ऑक्सिन क्या करता है, नीचे जाइलम को बनवा भी रहा है, तो उसे हम कह रहे हैं जाइलम डिफरेंशिएशन। मतलब ग्रोथ कराने के लिए क्या होता है, एक तो मुझे सेल को डिवाइड कराना है ना, सेल की डिवीजन करानी है। दूसरा मुझे क्या करना है, जाइलम भी बनवानी है, क्योंकि अगर जाइलम टिश्यू नहीं बनेगा तो, तो बेसिकली फिर प्लांट आगे कैसे ग्रो करेगा, चीजें मूव कैसे करेंगी। तो उन, उन डिवाइडिंग सेल्स को फाइनली कन्वर्ट करना है मुझे डिफरेंशिएटेड सेल्स में। क्लियर? तो ये काम कर रहा है ऑक्सिन। इसके अलावा बेटा लास्ट रोल जो ऑक्सिन का है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम सेवंथ रोल कह रहे हैं, जिसे हम सेवंथ रोल कह रहे हैं, वो सुन लो ध्यान से। सेवंथ रोल क्या है, ncert कहती है कि ऑक्सिन जो है, ऑक्सिन प्रमोट एब्सिशन। एब्सिशन का मतलब होता है growing old, abscission of old leaf and fruit. अब इसको समझा रहा हूं, and prevent abscission of, of young leaf and fruit. मतलब क्या हुआ अभी देख, ये सेवंथ रोल है ऑक्सिन, ठीक है, ये सेवंथ रोल है। आपने यही रोल याद करने हैं, स्क्रीनशॉट लीजिए चाहे जो करिए, इसी को बार बार याद करिए, इसी में से आएगा। तो देखो हम क्या कहना चाह रहे हैं, इस, इस रोल को हम कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं कि मेरे पास ये प्लांट है, इसमें दो तरह की लीफ है, this is young leaf and this is old leaf, mature leaf. ये ओल्ड लीफ है। एक्चुअल में क्या करता है, यंग लीफ में ऑक्सिन का अमाउंट हाई होता है, यहाँ पे ऑक्सिन का अमाउंट हाई होता है यहाँ पे, ठीक है। और हमारे पास ओल्ड लीफ जो है, यहाँ ऑक्सिन का अमाउंट कम होता है, अमाउंट लो होता है। अब हम ये कह रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं यहाँ पर एक प्रोसेस होता है जिसे एब्सिशन कहते हैं। एब्सिशन का रियल मीनिंग होता है डिटैचमेंट। डिटैचमेंट मतलब अलग होना, सूख के अलग होना, ऐसा कुछ। तो ओल्ड लीफ को ऑक्सिन गिरवा देता है, यंग लीफ को गिरने से बचाता है, क्योंकि लेवल ज्यादा होता है वहां पर। तो हम ये कह रहे हैं क्योंकि ओल्ड लीफ में ऑक्सिन का लेवल, ओल्ड लीफ और फ्रूट में ऑक्सिन का लेवल क्या हो गया है, ऑक्सिन का लेवल हमारे पास कम हो गया है। ध्यान से सुनो, ओल्ड लीफ में हमारे पास ऑक्सिन का लेवल कम हो गया है, इसलिए वो लीफ गिर जाती है। Same is true for fruit. तो ये सेवन रोल आपने एकदम ncert से याद करने हैं, बिल्कुल ऐसे ही आएंगे और इन्हीं में से आता है। अगर एडिशनल रोल मेरे से पूछोगे तो मैं कहूंगा फोटोट्रॉपिज्म और जियोट्रॉपिज्म, जो ऑक्सिन के एडिशनल रोल हो सकते हैं। आप चाहो तो लिख लो इन्हें। एडिशनल रोल अगर आपने करने हैं तो उसमें मेरे पास एक है हमारे पास फोटोट्रॉपिज्म, एक क्या है बेटा मेरे पास फोटोट्रोपिज्म, और दूसरा मेरे पास क्या है जियोट्रोपिज्म। ग्रेविटी की तरफ कौन मुड़ता है बेटा? हमारे पास रूट जो है ग्रेविटी की तरफ जाता था और शूट ग्रेविटी से अवे। तो ये चीज भी कौन कराता है? ऑक्सिन कराता है। तो ये चीज आप याद कर सकते हो एडिशनल में, बाकी तो ncert में जो सेवन रोल लिखे हैं वो मैंने आपको सारे बता दिए। अब जो नेक्स्ट हार्मोन है हमारे पास उसका नाम है जिबरलिक एसिड, है ना। नेक्स्ट हार्मोन का नाम है मेरे पास जिबरलिक एसिड। बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है ना, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन, और इसकी हमें वो डिटेल्स जाननी है जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर, सही है। तो ये आपको।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.